दोस्तों स्वागत हैं आप सभी का एक बार फिर से हमारे एट्यूब चैनल में दोस्तों किसी जमाने में मर्दों की चाती पर बाल होना उनकी मर्दानगी की निशानी मानी जाती थी लेकिन दोस्तों बर्तवान समय में बदलते दोर के साथ मर्दों को छाती पर बाल लखना पसंद नहीं है दोस्तों मर्दों की छाती पर बाल होने के अलग-अलग संकेत बताए गए हैं जिनसे आप अभी तक अंजान हैं दोस्तों ये वाद समी सबस्ते हैं कि दुनिया भर में मर्द अपनी अपनी पसंद के हिसाब से छाती पर बाल होने का कारण मनते ही लेकिन ये भी माना जाता है कि हर चीज का कोई ना कोई महत जरूर होता है दोस्तों ऐसा ही कुछ मर्दों की छाती के बाल को लेकर भी मना गया है दोस्तों शास्त्रों के नुसार शरीर के किसी भी अंग पर कुछ तिल, मसा, उंगलियों के नाखूनों का सफेद होना या फिर छाती पर बाल होना गाल पर तिल होना आदि किसी न किसी बात के संकेत हैं ऐसे में मर्द की छाती के वाल उसके भाग और सोभाव की और संकेत करते हैं तो दोस्तों आज के वीडियो में हम आपको यही बताने वाले ही कि अगर किसी पुरुष की छाती पर बाल है तो उसका आने वाला भविस कैसा होगा तो आप लोग वीडियो को अन तक जहूर देखना और अच्छी तरह से समझना वीडियो पसंद आये तो इसे लाइक भी करना और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर देना चलिए दोस्तों शुरू करते हैं आज का वीडियो दोस्तों मर्दों की बड़ती उमर के हिसाब से उनके शारीरी विकास में बदलाव देखने को मिलता है जब शरीर का विकास होता है तो साथ में बालों का भी विकास होता है दोस्तों बैसे माना जाता है कि मर्दों को 14-15 साल की उमर में चेरे पर बाल उगाते हैं ठीक उसी परकार से मर्दों के शरीर में वरते हार्मों से भी शरीर पर बाल उगाते हैं। लेकिन दोस्तों ये अधिकतर आपको DNA पर निर्भर करता है कि आपके परिवार में यानि आपके दादा और पिता के शरीर पर कितने बाल थे। दोस्तों बालों की ग्रोथ उसके टेस्टो इस्टरान की निर्वरता पर निर्वर करता है। बागिशाली होते हैं। और दोस्तों जाडा वालों वाले मर्द बहुत अलग भी होते हैं। दोस्तों इन लोगों की कुछ खासितें भी होते हैं। आईए जानते हैं क्या होती हैं इनकी खासितें। दोस्तों च्छाती पर बाल होने वाले लोग बहुत ही भागिवान होते हीं ये मर्द दूसरों का आदर करने और हमेशा सच बोलने पर एकीन रखती ही दोस्तों इन मर्दों को जीवन में सफलता अवश्य प्राप्त होती है साथ या वेहद मेहंती भी होते ही दोस्तों ऐसे मर्दों पर आख बंद करके विश्वास किया जाए तो कुछ गलत नहीं होता है ऐसे मर्द कभी किसी को दोका नहीं देते हैं ये एक बेहत अच्छे लीडर होते हैं और सभी के साथ मिलजुल कर आगे बढ़ने का प्रियत्न करते हैं दोस्तों समाज में भी ऐसे लोगों का आदर होता है जिनकी चाती पर अधिक वाल होते ही तो दोस्तों ये ता आज का हमारा वीडियो उम्मीद करता हूँ आज की जानकारी आपको पसंद जरूर आई होगी चले दोस्तों मैं मिलता हम अगले वीडियो में किसी नई जानकारी के साथ तब तक के लिए गुड़ वाई and थैंक्स पॉर वाचिंग माई वीडियो